जब देखो बारिस हो रही है न किसी जगह पे बहुत तेज तो best चीज, मतलब best action आप उस समय क्या ले सकते हो, चुप चाप देखो बारिस को होने दो, ये best action आप उस समय ले सकते हो, क्या मतलब है इस चीज का, देखो life में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हमारे control में नहीं हो जैसे देखो माली जी कोई किसान है, फार्मर है, अब उसने सब कुछ सही डंगसे किया, बहुत मैनत की, अपने खेत में फसल कटाई के लिए बिलकुल तयार है, हार्वेस्टिंग के लिए तयार है, लेकिन उससे पहले भ्यंकर बारिस आ जाती है, बहुत तेज, बहुत जाद नहीं सकता, क्या करेगा अब उस ऐसी सिचुएशन में, बारिस जब खतम हो जाएगी, सरकार मुआज़ा वगरा देगी, किसान उस सिचुएशन में कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि ये सिचुएशन उसके कंट्रोल में नहीं है, उसी परकार से देखो स्टूडेंट्स हैं, ज लेकिन अगर प्री से पहले भगवान ना करे कोई स्टूडेंट बिमार हो जाए बहुत ज़्यादा, कोई एक्सिजेंट हो गया, तो ये सिचुएशन देखो उसके हाथ में नहीं है, कंट्रोल में नहीं है, एक्सेप्ट करो और आगे बढ़ो, आगे ठीक एक्शन लो, यह ही हम कर सकते हैं, बजाए फ्रस्टेट होने के, बजाए के अपने दुखडे रोने के, कि मेरे साथ ही ऐसा क्यूं हुआ, किसका ये कोट है, हैंडरी वेड्सवर्थ लोंग फैलो का ये कोट है, नाम भी कितना मुस्किल है, डेट आज की देखो 26 जनवरी है, सबसे पहले नमंबर में अडोप्ट कर लिया था, तो दो महिने बाद क्यूं रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया जाता है, इस कोशन का आंसर आपको देना है नीचे कोमेंट बोक्स में, आर्टिकल आज अच्छे-च्छे हम डिसकस करेंगे, हिंदू में ज्यादा अच्छे आर्टिकल नहीं है, राजनीती से संबंदित हैं, लेकिन आज पेपर 3 में इंफरस्ट्रक्चर से रिलेटिड एवियेशन मार्केट का टोपिक है, पूरा कम्प्लीट कर देंगे, उसे हम डिटेल से डिसकस करेंगे, सरकार के ये दो साइंस प्रोग्राम्स हैं, वैभव और वज्र, क् लेकिन अब तर्की ने निर्ने लिया है, कि वो स्वीडन को स्पोर्ट करेगा नाटो का मेंबर बनने के लिए, चलिए डिसकसन स्टार्ट करते हैं, इसके बार नेस्ट आर्टिकल इंडिया के अवियेशन सेक्टर से समधित हैं, आप देखो, जियास पेपर 3 में जो इंफर अवियेशन सेक्टर के मामले में, पाचवे नंबर पर सबसे बड़ी मार्केट हैं, अगर दोमेस्टिक पैसेंजर्स की बात करें, तो बलकि तीसरे नंबर की सबसे बड़ी मार्केट हैं, इंडिया पूरे वर्ड में, अगर दोमेस्टिक पैसेंजर्स के हिसाब से देखें और international passengers के हिसाब से देखे तो इंडिया की जो aviation market है ना पूरे world पे 7 नंबर पे है दोनों को add करोगे domestic passengers प्लस मैं international passengers तो इंडिया 5 नंबर पे पूरे world में सबसे बड़ी market है लेकिन लक्षय ये है कि आने वाले 3 सालों में इंडिया पूरे world में 30 नंबर पे सबसे बड़ी aviation market हो ज जाएगी 300 million की और अभी हमारे देश में जो अलग-अलग airlines है ना जैसे Indigo, Air India इन सब के पास अगर aeroplanes की संख्या जोड़ दें तो सब के पास मिलाके आज के समय में 723 के आसपास aeroplanes है लेकिन 2030 आते आते हमारे देश की airlines के पास aeroplanes होंगे आलमुष 2000 के आसपास इतना तेजी से हमारे देश में aviation sector ग्रो कर रहा है थोड़ा data देखिए जो आप answers में use कर सकते हों 2014 में domestic passengers कितने थे हमारे देश में 60 million 2020 यानि COVID से पहले बढ़के संख्या हो गई 43 million International passengers की संख्या 2014 में 43 million लेकिन 2020 में बढ़के हो गई 64 million आलमुष 50% का इजाफा airports आज के समय में हमारे देश में कितने है 148 148 में देखो सिधा सिधा operational airports है 137 दो water aerodromes में है water aerodromes क्या होते हैं जैसे देखो कोई lake है जील है उसमें कोई particular sport है open water है जहाँ पे sea planes को land करवाया जा सकता है तो उस landing site को water में कहते हैं water aerodromes इसके अलावा 9 हमारे देश में heliports भी हैं यह heliports क्या होते हैं जैसे देखो helicopter वगरा नहीं होते उनको land करवाने की sites जो होती है उनको बोलते हैं heliports helicopter या फिर इस परकार के कुछ और aircraft उनको land करवाना वहाँ पे उनको fuel वगरा देना या फिर दूसरी services ऐसी जगाओं को बोला जाता है heliports तो sector जो है लगातार profitable होता जा रहा है यह aviation sector International Air Transport Association के report है दो हजार चोबीस में 2023 में airline industry का profit 40.7 billion dollars और दो हजार चोबीस में operating profit होगा 49.3 billion dollars airport infrastructure तो हमारे देश में देखो लगातार बढ़ रहा है सरकार का लक्षय यह था उडान scheme के तहट कि 2024 आते आते 100 नए airports सरकार establish करेगी और 100 में से देखो 74 तो सरकार ने establish भी कर दिये हैं छोड़े छोड़े शेहरों में अब flight चलने लगी है अब opportunities की बात करते हैं कि इंडिया के aviation sector में potential opportunities क्या है देखो हमारे देश में na MRO services का काफी scope है MRO services मतलब जैसे देखो हमारे देश में planes की संख्या बढ़ेगी तो अब उनको repair करवाना, उनके equipants change करवाना, उनकी maintenance ये सब services आती है MRO services में, maintenance, repair and overhaul services में अब इसकी भी एक बहुत बड़ी market है 2025 में ये market grow होके 4.33 billion dollars की हो जाएगी next, drones वगरा की market हमारे देश में काफी तेजी से बढ़ रही है 2026 आते आते ये 1.8 billion dollars की हो जाएगी और जून 2023 में US ने ये कहा था कि वो committed हैं, इंडिया को पूरे world में drones के लिए MRO services का hub बनाने के लिए मतलब दूर दूर से विबिन देश जो है वो इंडिया में आएंगे drones की maintenance, repair के लिए, maintenance के लिए और equipments change वगरा करवाने के लिए अब इसके बाद देखो, challenges की बात कर लेते हैं aviation sector के सामने क्या challenges है सबसे पहले देखो, हमारे airports ना कई बहुत पुराने हैं जैसे मुंबई का airport 1950 के आसपास established हुआ था reclaimed land पे established हुआ था आज हमारे देश के कई सारे airports इतने ज़्यादा congested हैं जैसे दिल्ली देख लीजिए बहुत कम passengers को ध्यान में रखते हुए बनाया गया था दिल्ली का airport लेकिन अब कम से कम पांच गुना ज़्यादा passengers दिल्ली का airport handle कर रहा है नए airports उतना तेजी से नहीं बन रहे हैं जितना तेजी से बनने चाहिए बहुत ज़्यादा congested हैं अभी देखो मैं आपको एक चीज बताता हूँ कई बार ऐसा होता है plane को दिल्ली airport पे land करवाने के लिए 30-30 minute का wait करना पड़ता है हवा में जैसे ये airport है plane जो है हवा में चकर काटता रहता है काटता रहता है कि मेरी बारी आएगी तब मैं नीचे land करवाऊँगा क्योंकि इतने सारे planes हैं जिनको land करना होता है waiting time लगता है जबरदस्त वाला take off करने के लिए भी कई बार तो 25-25-30-30 planes की line लगी होती है कि मेरे number आएगा take off करने के लिए इतना ज़्यादा congestion है आज भी हमारे देश में जो air traffic management है पुराने तरीके से चल रही है जिसे US में बात करें न वहाँ पे जो air traffic control होता है न उसमें क्या होता है पता लग जाता है radar सामने होता है एक बड़ी सी screen होती है पता लग जाता है कौन सा plane कितनी हुचाई पे उड़ रहा है कहां पे है लेकिन आज भी हमारे देश में air traffic management ना manually चलता है pilot से बात करके coordinates भरे जाते हैं system में इस परकार से चलता है इवन देखो parking का space बहुत कम है दिल्ली जैसे airport में ना parking का space बिल्कुल है नहीं दिल्ली मुंबई में तो क्या करती है flights इंडिगो जैसी last flight ना दिल्ली से लखनाओ कर दिया for example दिल्ली से एहमदाबाद कर दिया इसी बहाने लखनाओ जाके plane खड़ा कर देंगे और सुबह सुबह वापस ले आएंगे दिल्ली इस परकार से काम चलाती है airlines next regulation की बात करते है infrastructure की तो बात कर ली poor है regulation भी देखो बहुत ना hap hazard है इतनी सारी agencies है DGCA, Airport Authority of India Ministry of Civil Aviation अब सबके अलग-अलग order कई बार आते है confusion आती है क्या किया जाए क्या ना किया जाए इन confusion के कारण delay होता है operations में तो मतलब regulatory framework अच्छा नहीं है इसके बात बात आती है skilled workforce की हमारे देश में देखो skilled workforce की बहुत कमी है जिसकी वज़े से safety compromise होती है बहुत बात delays होते है time पे engineers में नहीं मिलते plane को ठीक करने के लिए even दिक्कत ये भी है professionals को train करने के लिए training cost काफी ज़ादा है अभी भी पुरानी facilities है training provide करने के लिए तो कहने का मतलब ये है skill में mismatch है next dollar dependency देखो जैसे हमारे देश की जो airlines है ना वो international companies से for example plane lease पर लेती है या फिर और बहुत सारी services dollar में लेती है लेकिन अब जो domestic passengers है वो तो कैसे payment करते है रूपी में करते है तो बहुत बार ऐसा होता है जब dollar के मुकाबले में रूपी की value कम हो जाती है तो airlines को काफी नुकसान होता है क्योंकि इनको services लेनी है उन international companies से जिनको payment करनी पड़ती है dollar में लेकिन domestic passengers pay करते हैं रूपी में रूपी की value हो गई कम dollar के मुकाबले में तो बहुत दिक्कत हो जाती है हमारी airlines को next cut throat pricing आपस में देखो इतना competition है airlines के बीच में operating cost इतनी जादा है तो घाटे में चलती है जातर airlines next supply chain issues supply chain issues मतलब जैसे देखो Air India, Spice Jet, Go Air, Indigo इनके ना मिला के 110 plane तो parking में पड़े हैं आप पूछोगे sir क्यूं किसी के engine में problem है किसी में कोई दूसरी problem है ये तमाम तरह की problems ये 100 planes face कर रहे हैं उड़ी नहीं रहे हैं ground पे हैं समझे तो मतलब ये supply chain वाला issue है फिर उसके बाद है comparatively low penetration basic देखो हमारे देश में domestic passengers की market इतनी भड़ी है बट जनसंख्या भी तो देखो ना यार जनसंख्या कितनी जादा है जनसंख्या के हिसाब से देखे तो हमारे देश में अभी भी aviation sector का penetration बहुत कम है next high fuel cost जो airlines operations चलाती है ना 50 से 70% खर्चा तो देखो ATF पे आ जाता है aircraft turbine fuel पे आ जाता है और इस पे ना सरकार बहुत तरा tax भी लगाती है तो airlines की सिकायत ये है कि भाईया कम tax लगाओ ना आलरेडी हम घाते में चल रहे हैं आप इतना इतना tax लगा देते हो aircraft turbine fuel पे हमको operation चलाना इतना महंगा पड़ता है जबकि दूसरे देश में ATF पे जो tax लगता है ना वो कम है next mock drill frequency देखो जपान airlines का plane टकरा गया था हमने एक article discuss किया था जिन्होंने उस दिन attend नहीं किया मैं आपको बता देता हूँ देखो जपान के airport पे एक coast guard का plane टकरा गया जपान airlines के plane से इतना जल्दी वहाँ पे cabin crew ने जो passengers थे उनको plane से उतरवाया बहुत professional ढंक से लेकिन हमारे देश में आपको पता है जैसे ही plane रुखता है या फिर train रुखती है हबड़ड़ मत जाती है बहार निकलने की इवन नॉर्मल टाइम में भी और बगवान ना करे कुछ disaster आ गया तो लोग अच्छे से behave नहीं करते उस article में हमने discuss किया था जपान के लोगों ने उस समय जैसा discipline शो किया ना वो एक example है वैसा culture बाकी देशों में भी आना चाहिए discipline के मामले में अगर बात करें तो जपान देखो famous है मतलब पूरी दुनिया में जपान के लोग famous है discipline के लिए जैसे अगर कोई train वगरे में वो जाते हैं तो phone हमेशा silent पे मिलेगा कोई unnecessarily हुर्दंग नहीं मचाएगा public में point पे आते हैं तो mock drill ज़ादा होनी चाहिए हमारे देश में ताकि disaster वाली situation में situation को संभाला जास के सरकार ने क्या किया है aviation sector के लिए अब उनकी बात करते हैं सरकार के initiatives की बात करते हैं देखो सरकार ने allow कर दिया है अब 100% FDI आ सकती है automatic route से देश के aviation sector में यानि विदेशी companies आसानी से invest कर सकती है देश के aviation market में इसके बाद next सरकार देखो इन सब चीजों को promote कर रही है जैसे helicopter services sea planes MRO का hub बनाना चाती है सरकार देश को बहुत सारी schemes चलाई है 2016 में policy IT national civil aviation policy 2016 इसमें बहुत सारी बाते की गई जैसे ease of doing business लाएंगे procedure बिलकुल simple कर दिया है चीजों का बहुत सारी चीजों को deregulate किया है सरकार ने MRO services पे GST पहले 18% था घटा के 5% कर दिया है Udhan scheme सरकार ने चलाई regional connectivity scheme है छोटे छोटे शहरों को आपस में जोडने के लिए समझे मतलब जैसे देखो North East की cities हैं वहाँ पे plane नहीं जाते तो सरकार subsidy देती है कि मिजोरम की राजधानी आईजोल में भी plane जाए मिघाल्या की राजधानी सिलोंग में भी plane जाए वहाँ पे छोटे छोटे plane चलते है दो-दो seat वाले मतलब कम seat वाले plane वहाँ पे चलते है योगि demand उतनी नहीं है लेकिन सरकार चाहती है शुरुवात तो करें demand अपने आप दिरे-दिरे आ जाएगी तो इसके लिए सरकार सबसेड़ी देती है उडान स्कीम के तहट एरलाइन्स को डिजी यात्रा पोलसी सरकार अब लेके आई है आप एरपोर्ट पे एंटर करोगे बायोमेट्रिक आपके स्कैन होंगे आपको ना दो-तीन बार जो अपनी टिकट दिखानी पड़ती है आईडी खोल के दिखानी पड़ती है वो नहीं खोल के दिखानी पड़ेगी सीधा स्कैन होंगे बायोमेट्रिक्स और दरवाजा खुल जाएगा इसके बाद नेस्ट हैं मोनेटाइजिंग एसेट्स दिखो एरपोर्ट अथोर्टी ओफ इंडिया ने जोइंट वेंचर इस्टाबलिस किया है प्राइवेट कमपनीज के साथ यनि पब्लिक प्राइवेट पार्टनर्शिप के अंतरगत साथ एरपोर्ट जैसे एमदाबाद जैपूर लखनाओ इन सब का जो एरपोर्ट है ना इन साथ सिटीज का वो मैनेज किया जाएगा पब्लिक प्राइवेट पार्टनर्शिप में आने वाले 50 सालों के लिए और क्या क्या कर रही है सरकार सरकार चाती है हमारे देश में ज़्यादा से ज़्यादा एर स्पोर्ट हो इसके लिए नैशनल एर स्पोर्ट पोल सी 2020 आई हमारे देश में ड्रोन मैनिफेक्टरिंग को बूश्ट करने के लिए इंडिया को वल्ड का ड्रोन हब बनाने के लिए सरकार ने PLI स्कीम लॉँज की है प्रोडेक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम प्रोडेक्शन ज़वदा करो कोई ड्रोन की आपको इंसेंटि मिलेगा ड्रोन रूल्स को थोड़ा लिबरल मना दिया गया है ताकि असानी से ड्रोन मेनिफेक्टरिंग होस के इंडिया में Next, Air India को बेच दिया गया है, सरकार के द्वारा घाटा ओड़ा था, Wave Forward में क्या कहा जा सकता है? देखो, नई-नई Technologies का इस्तमाल किया जाए, Aviation Sector के Operations में जैसे AI आ गया, अब तो, Augmented Reality, Virtual Reality, Blockchain, Big Data, Machine Learning, इन सब का यूज किया जाए ना, तो बढ़िया से Operations चलाए जा सकते हैं, Next, New Passenger Handling Manual for Delayed Flights, अभी देखो, Flights Delay होती है ना, तो बहुत बार Passengers बहुत ज़्यादा परिशान हो जाते हैं, हाल ही में एक Incident सामने आया, Flight Delay होने के कारण, एक Passenger ने पाइलेट को थपड मार दिया, वो Passenger भी खूब था, मतलब कि, ठीक है, Flight Delay होई, सब को दुख होता है, पाइलेट को थपड मारने से क्या मिलेगा, वो प्रेशन नहीं चला रहे हैं ना, एरलाइन के, Next है, Insuring Crew and Passenger Safety, समयस में पर मोग ड्रिल्स होने चाहिए, यह होना चाहिए कि, जो Cabin Crew है ना, Air Osters वगरा, वो 90 सेंड के अंदर अंदर, पूरा प्लेन खाली करवा दे, जल्दी से इस परकार की capability होनी चाहिए, Next Education, देखो हमारे देश में ना, Airlines को जिस परकार के professionals चाहिए, उस परकार की Education प्रोवाइड करना जरूरी है, College में, ताकि Skill में Mismatch ना हो, Last Slide है, Efficient Regulatory System, अभी जैसे Airport Authority of India है, DGCA है, Aviation Ministry है, Hap 1000W में ना चले, Regulation अच्छे से चले, Regulation क्लियर हो, Consistent हो, Transparency हो, Accountability हो, इन सब चीज़ों को Ensure करने के आउसकता है, और सबसे लाश्ट में यही है, Workforce को Upskill किया जाए, जो आल्रेडी लोग काम कर रहे हैं, उनको भी Upskill करने के आउसकता है, Latest Skills प्रोवाइड करने के आउसकता है, तो देखो यह हमने ना, डिटेल से एक पूरा यूं मान लीजी, आपका Topic डिसकस हो गया, Aviation Sector से समन्दित, अब चलते हैं आगे, इसके बाद नेस्ट आर्टिकल, भारत में Research को पर्मोट करने के लिए, सरकार द्वारा चलाए गए दो प्रोग्राम से समन्दित हैं, वैभव एंड वज्र, आप GS Paper 3 में, यह जो Topic है न, Achievements of Indians in Science and Tech, इस Topics रिलेट कर सकते हों, क्या Contest हैं, देखो, हाल हीमे सेंटर ने यह अनौन्स किया, कि वैभव प्रोग्राम के अंतरगत, जिन साइंटिस्ट को fellowship मिलेगी, उनके नाम सरकार ने बता दिये, आप बोलोगे सर, यह वैभव प्रोग्राम है क्या, इसका पूरा नाम है, वैस्विक भारतिय वज्ञानिक, मैं आपको बिल्कुल आसान भासा में बताता हूं, देखो, बरसों से, हमारा जो देश है न, brain drain की समश्या से सफर कर रहा है, जो अच्छे IQ वाले लोग हैं, जो अच्छे well talented लोग हैं, वो हमारा देश छोड़ के चले जाते हैं, विदेशों में काम करने के लिए, developed countries में, for example, US में, Germany में, UK में, तो उन बच्चों का जो talent है न, IIT से pass out होके, IIT से pass out होके, वो हमारे देश के लिए use नहीं हो पाता, अब सरकार ये चाहती हैं, ऐसे बहुत से researcher, जो देखो या तो Indian origin के हैं, या NRI हैं, या फिर जिनके पूरवज इंडिया से हैं, जो अभी विदेशों में काम कर रहे हैं, वो वापस इंडिया में आके, at least कुछ समय के लिए काम करें, सरकार Indian diaspora के researchers को, इंडिया में बुलाना चाहती हैं, एक निश्चित समय के लिए, निश्चित समय है तीन साल, सरकार कहती है Indian diaspora के researchers को, कि आप तीन साल तक आईए, एक साल में तीन महिने तक आप यहां पे रह सकते हैं India में, हम आपको पैसा देंगे, रहने खाने का सब खर्चा देंगे, फ्लाइट की टिकेट्स देंगे, सब कुछ आपको देंगे, आप यहां इंडिया में आए, तीन साल के लिए आ सकते हो, एक साल में तीन महिने के लिए, और यहां पे आप आके क्या करिए, यहां पे आप आके, जो इंडिया के रिसर्च इंसिटूट्स है ना, फुर एक्जामपल आईएससी, आईएटी, यहां पर आप स्टूडेंट्स को गाइड कीजिए, किसी नए साइंस प्रोजेक्ट पे, नए रिसर्च प्रोजेक्ट पे काम स्टार्ट कीजिए, या फिर स्टूडेंट्स को मेंटर कीजिए, या फिर इंडियन साइंटिस्ट के साथ मिलके, जोइंट प्रोजेक्ट इस्टाबलिस कीजिए, कुछ भी आप कर सकते हो लेकिन आप आईए तो सही इंडिया में दिखो ये इंडियन डैसपुरा के researcher, scientist इंडिया में आके तीन साल के लिए अगर वो इंडिया में आएंगे एक साल में तीन महिना ये सारे काम करेंगे तो फाइदा ये होगा है इंडिया में तो knowledge transfer होगा न उन्होंने अभी तक जो knowledge प्राप्त की है विदेशों में वो उस knowledge को लेके इंडिया में आएंगे और वो knowledge फिर मिलेगी हमारे देश के scientist को हमारे देश के students को ये सरकार का मकसद है इससे देखो देश में innovation आएगा, work culture improve होगा, फाइदे बहुत है तो ये पूरा program क्या है, वैभव सरकार ने ये program launch किया, वैभव इसके बाद next वजर program, ये देखो पुराना program है अब बल्कि एक criticism भी है कि वजर program से मिलता जुलता ही program है, वैभव कोई नई चीज नहीं है वजर program, पुराना program है इसमें क्या था? इसमें देखो, ना सिरफ Indian diaspora के scientist को, बल्कि even foreign national, मतलब जो USA का कोई scientist है UK का है, कहीं का भी हो अगर वो India में आना चाहता है तो एक साल तक के लिए आ सकता है वजर program के अंतरकत भी, सरकार पैसा देगी research के लिए रहना खाना, टीना सब free, आने जाने की tickets, objective देखो वजर program में भी same है कि scientist आएंगे इंडिया में चाहे वो Indian diaspora के हों या फिर किसी दूसरे country के हों, इंडिया में आके नए research पे नए project पे research स्टार्ट करना students को mentor करना, Indian scientist के साथ मिलके joint project पे research स्टार्ट करना, वो सारे objectives जो वैबव प्रोग्राम में है तो आपका question अब ये है, मुझे पता है कि सर, दोनों program से बीच में difference क्या है देखो, दो difference है मेली वैबव प्रोग्राम तीन साल का है किस पे concentrated करता है फोकस करता है Indian diaspora के researchers और scientists पे वज़र program एक साल का है तीन साल का नहीं है और किस पे focus करता है किसी भी देश का scientist हो specifically इंडिया Indian diaspora के scientist पे focus नहीं करता वज़र program पूरी दुनिया में चैए कहीं का भी scientist हो कहीं का भी researcher हो writer ये कहते हैं तो वज़र program को ही सरकार ने दुबारा से लोंज कर लिया वैवव program के अंतरगत सरकार को एक चीज समझ में आ गई कि देखो विदेशी scientist इंडिया में काम करने के लिए आएंगे नहीं संभावना कम है तो इस program को थोड़ा सा change कर दिया जाए तो वज़र program में सरकार तबदीली लेके आई एक तो इस program को तीन साल के कर दिया और दूसरा कर दिया शिरफ Indian diaspora के लिए कम से कम Indian diaspora के लोग है वो देश भक्ती के चलते या फिर ethnicity same है उसको लगे जैसे सवदेश फिलम में सारुखान वापस आये थे तो उसको लगे कि अपनों के लिए कुछ करना है तो इस लिहाँ से Indian diaspora के scientist तो क्यापता फिर भी आ भी जाए लेकिन foreign national फिर भी आते तो है नहीं इसलिए वज़र program की कोई importance नहीं है ये program तो सफल नहीं है तो सरकार ने थोड़ा बोच चेंज करके नया program launch किया वैभव ताकि सिर्फ Indian diaspora के scientist पर focus किया जासके और time period feedback के अधार पर तीन साल कर दिया गया है तो यही criticism है writer का writer कहते हैं कि देखो same ही program है जब पहले वाला program सफल नहीं हुआ तो ये program कैसे सफल होगा writer का main concern है कि देखो जए Indian diaspora के scientist हैं उनको ना विदेशों में बहुत सारी facilities मिलती है बहुत पैसा मिलता है पैसो की कमी नहीं है तो सरकार उनको ना पैसो का लालत देके बुलाना चाहती है कि हम आपको research के लिए fund देंगे रहना पीना खाना सब free देंगे तो ये ना चीजें उतनी अच्छी नहीं है इससे हमारे देश में innovation वाला ecosystem नहीं develop होगा knowledge transfer नहीं होगा क्यूंकि देखो जो basic problems है ना research की जैसे देखो research के लिए सरकार की funding काफी कम है scientist के पास में academic freedom नहीं है याद होगा हमने एक article discuss किया था कि अच्छे scientist अच्छे administrator नहीं हो सकते उसमें हमने बहुत सारी problems discuss की थी देश के science ecosystem में तो जब तक सरकार इन मूल भूत समच्याओं को address नहीं करेगी न तो फिर देखो ये छोटी-छोटी fellowship schemes चला के Indian diaspora के लिए कुछ बदलने नहीं वाला है सिर्फ इन schemes से ज़्यादा expectation रखना ये देखो गलत चीज़ है आप basic जो problems है science management में उनको ठीक कीजिए तब जाके हमारे देश में चीज़ें ठीक होनी start होगी private research अभी इतना कम होती है हमारे देश में जातरप ऐसा research के लिए सरकार के तरफ से आता है जबकि USA जैसे देशों में उल्टा है private companies ज़्यादा खर्च करती है research पे सरकार कम खर्च करती है last में ये भी निकल के आता है point सरकार को ये भी लगता है कि Indian diaspora के scientist वैसे तो हम scheme के अंतरगत उनको 3 साल के लिए बुला रहे हैं लेकिन हो सकता है कि वो रुक जाएं जादा समय के लिए उनका देश प्रेम और भी जादा जाग जाए और वो वापस जाएं ना वी देश में ये तो देखो देखने वाली बात है क्या वो वास्ता में Indian diaspora के scientist तीन साल बात जब ये scheme खतम होगी उसके बाद देश में रुकेंगे या फिर नहीं रुकेंगे चलते हैं आगे इसके बाद next article इंडिन एक्सप्रेस का है finally देखो अब तर्की ने ये फैसला लिया है कि वो स्वीडन की जो कोशिस है ना नाटो को जोइन करने की उसका समर्थन करेगा उसका स्पोर्ट करेगा मैं आपको basics पहले बता देता हूँ जल्दी से बिना time गवाए देखो नाटो एक collective defense वाली organization है collective defense वाली organization मतलब नाटो के जो members है ना जैसे अभी 31 members है 31 मेंबर्स है एक पे भी किसी ने मारा तो तीनों दोस्त एक साथ आएंगे जिसने भी किसी एक को मारा है उससे बदला लेने के लिए ठीक उसे concept पर काम करता है ये नाटो की organization collective defense है एक पे हमला मतलब सब पे हमला अगर हम जबाब देंगे तो सब मिल के जबाब देंगे बेसक एक पे हमला हुआ है सब एक के लिए और एक सब के लिए इस philosophy पे काम करता है ये organization अब देखो इस नाटो organization का एक rule है नया member नाटो का तभी कोई बन सकता है जब आल लेडी जितने भी members है current existing members सभी approval देंगे तभी कोई नया member बन सकता है नाटो का कोई नया देश तभी member बन सकता है अधरवाइस नहीं बन सकता तो ना Sweden काफी समय से नाटो का member बनना चाहता था लेकिन दो देश ना मानने को त्यार नहीं थे Turkey और Hungary तो जैसे मैंने आपको बताया जब तक सारे देश currently existing member नहीं मानेंगे तब तक नए देश को approval मिलेगा ही नहीं तो Turkey और Hungary के कारण Sweden की जो membership थी वो रुकी हुई थी Sweden के बारे में थोड़ा सा डिसकस करें Sweden देखो पिछले दो centuries से पिछले दो दसकों से Sweden ने कोई war नहीं लड़ा है इवन दो world wars के दुरान भी Sweden neutral रहा ना US की साइड गया ना USSR की साइड और cold war के दुरान भी Sweden neutral रहा ना US की साइड गया ना USSR की साइड लेकिन देखो पिछले कुछ सालों में न Sweden ने European Union को जोइन किया और थोड़ा बहुत collaboration किया NATO के साथ में लेकिन फिर भी ऐसा intention तो Sweden ने कभी शो नहीं किया कि वो NATO को जोइन ही करेगा नहीं ऐसा कोई intention Sweden ने पहले जोइन नहीं किया था क्योंकि ना Sweden पहले अपने neighboring country रश्या को नराज नहीं करना चाहता था समझे Sweden नहीं चाहता था कि हमारे NATO जोइन करने से रश्या नराज हो जाए लेकिन ना एकदम से जब रश्या ने उक्रेइन के उपर अटेक किया न तब Sweden डर गया किया रश्या ने उक्रेइन के उपर अटेक कर दिया ऐसे तो कल को हमारे उपर भी अटेक कर सकता है तब Sweden ने finally decide किया क्योंकि Sweden की सरकार पे भिना लोगों का प्रेसर बढ़ता जा रहा था कि आपना NATO को जोइन कीजिए अपनी सुरक्षा करने के लिए रश्या का कोई भरोसा नहीं है तो 2022 में जब रश्या ने उक्रेन के उपर अटेक किया तो Sweden और Finland दोनों ने NATO की मेंबर्शिप के लिए अप्लाई कर दिया अब Finland के लिए तो सभी देशों ने अप्रूवल दे दिया रास्ता साफ मेंबर बनने का लेकिन Sweden के लिए नहीं दिया Sweden के लिए दो देश अड़ गए तर्की और हंगरी अब कोशन उठता है ऐसा क्यों मलब तर्की और हंगरी ने क्यों oppose किया Sweden की मेंबर्शिप को क्योंकि देखो पहली चीज तर्की में जो कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी है ना जो अलग से कुर्दिस्तान देश बनाना चाहती है तर्की कहता है इस पार्टी के कुर्दिस्तान वर्कर पार्टी के वो स्वीडन में सरण लेके रह रही है स्वीडन उनको कुछ नहीं बोलता स्वीडन उनके परती बहुत ज़रा सोफ्ट है ये पहला रीजन दूसा रीजन आपको पता है देखो तर्की के अमबिशन्स है मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर बनने की और स्वीडन में इसलाम में पवित्र गरंथ कुरान को जलाने की घटनाएं सामने आई समझे तो स्वीडन की सरकार ने कुछ खास एक्सन नहीं लिया बोला कि ये वीडम ओफ स्पीच के ला से बंदी हुई है तर्की ने राज हो गया तर्की ने खा कि ऐसे कैसे लोग हमारे पवित्र गरंथ को जला रही है आप चुप हो आप कोई एक्सन नहीं ले रहे हो हम आपको नाटो का मेंबर नहीं बनने देंगे तो इसकी वज़े से तर्की और स्वीडन के बीच में काफी खटास थी अब बात करें हंगरी की हंगरी के बारे में तो ना स्वीडन के जो लीडर्स हैं है पोलिटिकल लीडर्स वहां के प्रेजिडेंट बगरा उन्होंने ये बोल दिया था हंगरी में कोई रूल ओफ ला नहीं है डिक्टेटर्सिप है डेमोक्रेसी खत्रे में है तो फिर नराज हो गया हंगरी कि यार ये क्यूं बोल रहा है ये मतलब स्वीडन जो है वो हमारे यहां पे डेमोक्रेसी पे रूल ओफ ला पे क्यों कोश्चन्स उठा रही है इस वज़े से हंगरी ने स्वीडन की मेंबर्सिप को अपोज किया लेगन अब क्या हुआ है अब देखो तर्की का ये कहना है स्वीडन ने काफी सरे एक्सेंस लिये है जो कुर्दी स्ट्र्रिष्ट है न उनके अगेंस्ट रिष्टिक्संस लगाई है एंटी टेरिटिशं ला को और जड़ा श्ट्रोंग बनाया है पीके के पार्टी की एक्किवटीस पे रिष्टिक्संस लगाई है इसके अलावा तर्की को आमस भी बेचेगा स्वीडन स्वीडन ने ये भी बोला है कि हम European Union में तर्की की मेंबर्शिप का समर्थन करेंगे तो ये सारे फाइदे स्वीडन तर्की को पहुंचाएगा और बदले में अब तर्की मान गया है कि हम Sweden की मांग का समर्थन करेंगे वैसे देखो US ना Turkey को 40 F-16 fighter jet बेचेगा कुछ experts इस चीज को ना Sweden की membership से भी देख रहे हैं कि एक तरफ जहां Turkey ने Sweden की मांग का अब समर्थन किया है दूसरी तरफ US से तयार हो गया है Turkey को 40 fighter jet बेचने के लिए तो ये लेंदेन वाली चीज है एक हाथ दो एक अदलो अब देखो ऐसा लगता है Hungary भी मान जाएगा साइद और Sweden finally NATO का member बन जाएगा क्योंकि Hungary और Sweden के बीच में बाचित चल रही है लेकिन देखो रश्या के लिए काफी चिंता की बात है Baltic Sea में Finland, Sweden ये सारे देश अब NATO का member बन गए है यहाँ पे NATO की forces तेनात रहेंगी रूस के बिलकुल पडोस में तो रश्या के लिए एक खत्रे की घंटी है Sweden की military बेसक बहुत छोटी है लेकिन modern है advanced aircraft है submarine capabilities अच्छी है अगर question पूछा जाए क्या इंडिया NATO का member है नई NATO देखो बनी थी cold war के दुरान और इंडिया उससे में किसी भी group में सामिल नहीं था ना USA के ना USSR के बट अब USA में चर्चाएं चल रही है NATO plus organization का निर्मान किया जाए यहाँ पे NATO plus organization चाइना के खिलाफ लड़े और ताइवान की सुरक्षा करे और NATO plus organization में इंडिया को भी सामिल किया जाए ऐसी चर्चाएं चल रही है अब देखने वाली बात होगी कि इंडिया NATO plus में सामिल होगा या नहीं होगा पास्ट में पहले भी proposal दिये गए है USA के द्वारा और इंडिया ने कोई खास response नहीं दिया है USA के इन proposals में इंडिया के भी थोड़ी reluctance है लेकिन देखने वाली बात है future में ये NATO plus वाला concept कितना आगे जाना वाला है चलते हैं आगे लास्ट में आप questions देख ले थे हैं जो आपको attempt करने है questions देखो आज आपको तीन attempt करने है एक तो वैबव और वजर प्रोग्राम से सम्मदित दूसरा देखो aviation sector से सम्मदित हमने topic discuss किया था वहां से एक question आपको attempt करना है जो UPSC ने पूछा था 2017 में फिर आज Republic Day है तो आपको इससे सम्मदित भी एक question attempt करना है तीन questions attempt आपको करने है तीनों दोसो पचांस वर्ट्स में pwonlyis.com पे जाके आप इन questions को address कर सकते हो प्री से सम्मदित एक question है ये भी UPSC ने पूछा था इंडिया का exact constitutional status क्या था 26 जनवरी 1950 को सोचिए इसका answer क्या है फिर मैं बताता हूँ इसका answer देखो B है Sovereign Democratic Republic उमीद है कि आप सबने सही answer इसका दिया होगा तो ये थी हमारी आज की discussion कैसी लगी आपको discussion आप comment box में बताइए कल मिलते हैं फिर से एक नई energetic discussion के साथ तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए Thank you, thank you very much for discussion